सोनभद्र से विधि संवाददाता राजेश पाठक की रिपोर्ट। दुष्कर्म के दोषी को सात साल की कैद, पच्चीस हजार रुपये अर्थदंड न देने पर छह माह की अतिरिक्त कैद होगी भुगतनी। दस साल पूर्व हुए दुष्कर्म का मामला। राजेश पाठक, विधि संवाददाता, सोनभद्र। अपर सत्र न्यायाधीश, विशेष न्यायाधीश पाक्सो एक्ट पंकज श्रीवास्तव की अदालत ने बुधवार को दस साल पूर्व हुए दुष्कर्म के मामले में दोषी नीरज को दोषित पाकर सात साल की कैद एवं पच्चीस हजार रुपये अर्थदंड की सजा सुनाई। अर्थदंड न अदा करने पर छह माह की अतिरिक्त कैद भुगतनी होगी। अभियोजन पक्ष के मुताबिक घोरावल थाने में लड़की के पिता ने दी तहरीर में आरोप लगाया कि उसकी नाबालिग बेटी को 6 मार्च 2010 को स्कूल में परीक्षा दिलाने के लिए ले जाकर उसे राबर्ट्सगंज अस्थायी कमरे में रात भर रखा और उसके साथ मिर्जापुर जिला के चुनार अंतर्गत इमिलिया चट्टी चुनार निवासी नीरज ने दुष्कर्म किया। उसे अपने दोस्त के यहाँ कोर्ट मैरिज के लिए इलाहाबाद भी ले गया, लेकिन सफलता नहीं मिली तो उसे पुनः परीक्षा दिलाने बाइक से स्कूल लाकर नीरज ने छोड़ दिया और लेने नहीं आया, जबकि आने का वादा किया था। अपना मोबाइल भी स्विच ऑफ कर लिया। इस मामले में पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर मामले की विवेचना किया और पर्याप्त सबूत मिलने पर नीरज के विरुद्ध न्यायालय में विवेचक ने चार्जशीट दाखिल किया। इसी मामले में अदालत ने सुनवाई करते हुए दोनों पक्षों के अधिवक्ताओं के तर्कों को सुनने, गवाहों के बयान एवं पत्रावली का अवलोकन करने पर दोषित पाकर दोषी नीरज को सात साल की कैद एवं पच्चीस हजार रुपये अर्थदंड की सजा सुनाई। वहीं अर्थदंड न देने पर छह माह की अतिरिक्त कैद भुगतनी होगी।